एयरकंडीशनर पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप राठौर जयराम सरकार की बजाय अपनी पार्टी की ओर ध्यान दे। ये शब्द भाजपा के प्रदेश महामंत्री त्रिलोक कपूर ने कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप राठौर द्वारा जयराम सरकार पर आरोप लगाने के प्रति उत्तर में कहे। भाजपा नेता ने कहा कि कांग्रेस के दिग्गज नेता गुलाम नबी आजाद द्वारा व्यक्त की गई सच्चाई को कांग्रेस पार्टी हल्के में न ले। ये बिल्कुल सच है कि कांग्रेस पार्टी जनमानस के बीच जाने के बजाय एयरकंडीशनर कमरों से चल रही है, जिसके कारण कांग्रेस पिछले बहत्तर साल के इतिहास में सबसे दयनीय स्थिति में अंतिम सांस ले रही है। वर्तमान में अगर देखा जाए तो कांग्रेस कोमा में है। भाजपा नेता त्रिलोक कपूर ने कहा कि मुद्दा वहीन कांग्रेस के पास न तो जनता के बीच जाने के लिए और न ही जयराम सरकार के विरुद्ध बोलने का कोई मुद्दा है, जिसके फलस्वरूप कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के विरुद्ध कभी अटल टनल में हाथ अभिवादन को लेकर तो कभी भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा की मौजूदगी में संबोधन न दिए जाने तो कभी कोरोना के विरुद्ध उठाए जा रहे कदमों को लेकर अपनी चिंता प्रकट कर रही है। उन्होंने कहा कि हेलीकॉप्टर के दुरुपयोग की कांग्रेस बात करती है, पर उन्हें शायद याद नहीं कि कांग्रेस कार्यकाल में हेलीकॉप्टर का उपयोग कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने के लिए किया गया। भाजपा के प्रदेश महामंत्री त्रिलोक कपूर ने कहा कि कांग्रेस हिमाचल के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के नेतृत्व को हल्के में लेकर अपनी दिशा से भटक रही है। जयराम ठाकुर जिस कुशलता के साथ कोरोना के विरुद्ध लड़ते हुए हिमाचल प्रदेश के समुचित विकास को आगे बढ़ा रही है, इससे निश्चित रूप से जयराम ठाकुर दिन प्रतिदिन और मजबूत हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये संयोग है कि जहां केंद्र में नरेंद्र मोदी और प्रदेश में जयराम ठाकुर के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की दोनों सरकारें पूरे तालमेल के साथ जनता की सेवा में काम कर रही है, वहीं।
आज आपने वाद साधा है जिस तरह से।
मैं एयरकंडीशनर पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष श्रीमान कुलदीप राठौर जी से ये आग्रह करना चाहता हूँ कि वो हिमाचल प्रदेश की जयराम सरकार की चिंता करने के बजाय अपनी पार्टी की चिंता करें। उन्हीं के कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता श्रीमान गुलाम नबी आज़ाद ने कल मीडिया के इंटरव्यू में भी कहा है और इससे पहले कपिल सिब्बल और गुलाम नबी आज़ाद जी भी कह चुके हैं कि कांग्रेस बहत्तर वर्ष के कालखंड में सबसे ज़्यादा कमज़ोर स्थिति में आज खड़ी हुई है और हम कहें तो ये कोमा में है। उसकी चिंता करें। हिमाचल प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी पूरी कुशलता के साथ हिमाचल प्रदेश का नेतृत्व कर रहे हैं। कोरोना जैसे कालखंड में भी जयराम ठाकुर जी हिमाचल प्रदेश के समुचित विकास की चिंता कर रहे हैं और ये हिमाचल प्रदेश का सौभाग्य है कि जयराम ठाकुर जी के पिछले तीन वर्ष के कार्यकाल में एक भी दाग हिमाचल प्रदेश की सरकार को नहीं लगा है।
और पिछले पाँच वर्ष के कालखंड में कांग्रेस के देखें तो मुझे बताने की आवश्यकता ही नहीं है। कभी वो हेलीकॉप्टर का आरोप लगा रहे हैं, कभी वो क्या नाम, हाथ अभिवादन का आरोप लगा रहे हैं। इसलिए मुद्दा विहीन, नेतृत्वहीन और दिशाहीन कांग्रेस अपनी चिंता करें। 2022 में जयराम ठाकुर द्वारा हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे, इसको कोई नहीं रोक पाएगा और ये हिमाचल प्रदेश में इस मिथ्या को 2022 में विराम निश्चित तौर पर लगेगा। ये आज मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ। अफसोस है कि कोरोना कालखंड में जो जयराम ठाकुर जी की सरकार ने हिमाचल प्रदेश की एक एक ज़िंदगी को बचाने का जो काम किया है, उस पर कांग्रेस ने कभी नहीं कहा। और ये कभी कहते हैं कि स्वास्थ्य सेवा में, कभी कहते बिजली में, कभी क्या है। ये जब भी आवश्यक हुआ हिमाचल प्रदेश की सरकार ने उसमें निर्णय लिए हैं और कहीं कुछ, कहीं कोई रहा होगा तो ये कोई मुद्दा नहीं है। उसके लिए तुरंत सरकार ने जो है वो कार्रवाई करके जो है उसको राह देने का प्रयास किया है।